हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको CSS के बैकग्राउंड प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताऊंगा। CSS के द्वारा किसी भी HTML element का बैकग्राउंड सेट किया जा सकता है। बैकग्राउंड दो तरह से सेट किया जा सकता है। हम चाहे तो बैकग्राउंड में कोई सॉलिड कलर सेट कर सकते हैं या फिर कोई इमेज भी सेट कर सकते हैं। बैकग्राउंड को सेट करने के लिए CSS हमें बहुत सी प्रॉपर्टीज़ प्रोवाइड करती हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको पहले बैकग्राउंड कलर सेट करके दिखा देता हूँ। मैं इसे यहाँ से डिलीट करता हूँ। उसके बाद मेरे पास यहाँ पे कुछ पैराग्राफ्स हैं। मैं इसे सेव करके ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, हम यहाँ देख सकते हैं अभी हमारे पास एक सिंपल HTML page है जिसमें कुछ पैराग्राफ्स हैं और उन पैराग्राफ्स के अंदर कुछ डम्मी टेक्स्ट हैं। अब मैं आपको अपने इस HTML page का बैकग्राउंड कलर चेंज करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ इस स्टाइल टैग के अंदर बॉडी लिखता हूँ और कर्ली ब्रेसेस के अंदर मैं बैकग्राउंड कलर सेट करता हूँ। बैकग्राउंड कलर मैं यहाँ पे पिंक कलर सेट करता हूँ और इसे सेव करके ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। हमारे HTML page का बैकग्राउंड कलर पिंक सेट हो गया है। उससे अलग अगर मैं यहाँ पे किसी पैराग्राफ का बैकग्राउंड कलर कुछ और चेंज करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे बैकग्राउंड कलर लिखता हूँ और मैं इसे कलर नेम यहाँ पे सेट करता हूँ येलो। इसे सेव करके ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, हम देख सकते हैं हमारी HTML body का बैकग्राउंड कलर पिंक है और हमारे सभी पैराग्राफ्स का बैकग्राउंड कलर येलो है। इस प्रकार हम अपने HTML page में CSS के बैकग्राउंड प्रॉपर्टीज़ के द्वारा कलर सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बैकग्राउंड में इमेज सेट करके दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, CSS के द्वारा इमेज को बैकग्राउंड के रूप में सेट किया जा सकता है। इसके लिए बैकग्राउंड इमेज प्रॉपर्टी यूज की जाती है। इस प्रॉपर्टी की वैल्यू के रूप में इमेज का URL दिया जाता है। यहाँ पे मैं बैकग्राउंड इमेज लिखता हूँ और उसके बाद URL में ब्रैकेट के अंदर अपनी इमेज का URL लिखता हूँ। हम इसे सिंगल या डबल कोट्स में लिखते हैं। मैं यहाँ पे सिंगल कोट्स लगा देता हूँ और इसे सेव करके अपने पेज को रिफ़्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, हम यहाँ देख सकते हैं हमारे HTML page के बैकग्राउंड में एक इमेज सेट हो गई है। कई बार ऐसा हो सकता है कि आपकी इमेज बहुत छोटी हो और उससे पूरा बैकग्राउंड फिल नहीं हो रहा हो। ऐसी सिचुएशन में हम बैकग्राउंड इमेज प्रॉपर्टी के बाद बैकग्राउंड रिपीट प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं। इस प्रॉपर्टी की रिपीट और नॉन रिपीट दो वैल्यू होती हैं। जब हम रिपीट वैल्यू डिफाइन करते हैं तो हमारी इमेज रिपीट हो जाती है और पूरे बैकग्राउंड को फिल कर देती है। मैं यहाँ पे इमेज नेम लिखता हूँ रोज़ और उसके बाद बैकग्राउंड रिपीट पहले मैं यहाँ पे नो रिपीट सेट करता हूँ और इसे सेव करके अपने ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, हमारे पास ये इमेज है जो हमारे बैकग्राउंड में सेट है। अब मैं यहाँ नो रिपीट की जगह रिपीट वैल्यू सेट करता हूँ, इसे सेव करके ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, हम देख सकते हैं इसके बाजू में ये इमेज रिपीट हो गई है, जिसकी वजह से हमारा पूरा बैकग्राउंड कवर हो चुका है। नेक्स्ट, बैकग्राउंड इमेज रिपीट करने के अलावा हम चाहें तो इमेज को बैकग्राउंड में किसी पोजीशन पर सेट कर सकते हैं। बैकग्राउंड पोजीशन प्रॉपर्टी की हम दो वैल्यू देते हैं। पहली वैल्यू लेफ्ट साइड से इमेज की दूरी डिफाइन करती है और दूसरी वैल्यू टॉप से इमेज की दूरी डिफाइन करती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इसे यहाँ पे दिखा देता हूँ। मैं यहाँ नो रिपीट के बाद बैकग्राउंड पोजीशन लिख के उसकी पोजीशन सेट करता हूँ। मैं लेफ्ट से 100 पिक्सल लिखता हूँ और टॉप से 50 पिक्सल। इसे सेव करके ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। हमारी इमेज लेफ्ट से 100 पिक्सल की डिस्टेंस पे है और टॉप से 50 पिक्सल। फ्रेंड्स, बैकग्राउंड इमेजेस के लिए CSS में एक प्रॉपर्टी और अवेलेबल है। इस प्रॉपर्टी के द्वारा हम बैकग्राउंड इमेज को फिक्स्ड या स्क्रॉलेबल बना सकते हैं। ये प्रॉपर्टी बैकग्राउंड अटैचमेंट है। इस प्रॉपर्टी के फिक्स्ड और स्क्रॉल टू वैल्यूज हो सकती है। फिक्स्ड वैल्यू से इमेज फिक्स्ड रहती है, उसे स्क्रॉल नहीं किया जा सकता और स्क्रॉल वैल्यू से इमेज को स्क्रॉलेबल किया जा सकता है। मैं यहाँ पहले अपनी इस इमेज को चेंज करता हूँ फ्लावर्स, और उसके बाद मैं इन्हें यहाँ से डिलीट करता हूँ। सेव करके ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। इसकी बैकग्राउंड अटैचमेंट मैं सेट करता हूँ स्क्रॉल, और यहाँ मैं एक पैराग्राफ और बढ़ा देता हूँ। इसे सेव करके अपने ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, हम यहाँ देख सकते हैं हमारी इमेज स्क्रॉल हो रही है। अब मैं यहाँ पे स्क्रॉल की जगह इस, इसकी वैल्यू को फिक्स कर देता हूँ और इसे सेव करके ब्राउज़र को रिफ़्रेश करता हूँ। फ्रेंड्स, जब मैं अपने इस पेज को स्क्रॉल कर रहा हूँ तो हमारी इमेज फिक्स है, हमारी इमेज स्क्रॉल नहीं हो रही है, बल्कि हमारा ये टेक्स्ट स्क्रॉल हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा CSS बैकग्राउंड के बारे में। हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको रिसेंटली अपडेट मिलता रहे।